हेलो एवरीवन, अब हम परिकल्पना के द्वितीय भाग की बात करें, जिसमें हम उसकी विशेषताओं के बारे में बात करेंगे, परिकल्पना के प्रकार के बारे में बात करेंगे और उसकी जो कार्य क्या है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं परिकल्पनाओं की विशेषताओं के बारे में। तो एक उत्तम परिकल्पना कैसी होनी चाहिए, क्या उसकी विशेषताएँ होनी चाहिए, क्या उसकी कसौटी होनी चाहिए, उसके ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहली बात यह आती है, इसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि जो परिकल्पना है वह जांचनीय हो, उसको जांच सके। एक अच्छी परिकल्पना की पहचान यही होती है कि हम उसका प्रतिपादन इस ढंग से करें कि उसकी हम जांच करके उसको ये निश्चित रूप से स्थापित कर सकें कि परिकल्पना सही है या गलत है। हमें ऐसी अस्पष्ट परिकल्पना का निर्माण नहीं करना चाहिए जिससे कि हम उसको जांच नहीं पाएँ और जांच सके तो अपूर्ण उत्तर निकले। या तो परिकल्पना सत्य होगी या परिकल्पना असत्य होगी। यह इसका प्रतिपादन विश्वस्त न होकर विशिष्ट होना चाहिए ताकि हम उसके एक अच्छे निष्कर्ष पर पहुंच पाएँ कि जो परिकल्पना है वह सत्य है या फिर परिकल्पना है वह असत्य है। हम अगर दूसरी विशेषता की बात करें तो इसमें परिकल्पना मितव्ययी होनी चाहिए। परिकल्पना, हम ऐसी परिकल्पना का निर्माण करें जो कि जब हम उसका परीक्षण करते हैं तो वह मितव्ययी हो, कम खर्चे में, कम धन में, कम श्रम में आ, हम अपनी परिकल्पना को सुविधा पूर्वक हम उसका निष्कर्ष निकाल पाएँ। हम ऐसी परिकल्पना का निर्माण नहीं करें जो कि अत्यंत खर्चीली हो, अत्यंत समय का उपयोग करना हो और अत्यंत धन की और जो बल है उसकी आवश्यकता हो। कम से कम खर्च में, कम से कम श्रम में उत्तम परिकल्पना का निर्माण हमें करना चाहिए। इसके अलावा परिकल्पना को क्षेत्र के मौजूदा जो सिद्धांत हैं और जो तथ्य हैं उनसे संबंधित होना चाहिए। परिकल्पना जो हमारी जो परिकल्पना है वो ऐसी परिकल्पना परिकल्पना नहीं होनी चाहिए जो कि हवा में हो। ऐसी होनी चाहिए जो मौजूदा सिद्धांत हैं, जो तथ्य हैं, उनके ऊपर आधारित होनी चाहिए, उनका अध्ययन करने के ऊपर होनी चाहिए। इतनी भी व्यापक न हो कि हम उसको फिर उसका निष्कर्ष नहीं निकाल पाएँ और हम जब हम सिद्धांतों और तथ्यों के आधार पर नहीं होगी तो इतनी वो व्यापक हो जाएगी और हमारा जो प्रश्न है वो इतना व्यापक हो जाएगा कि हम उसके ढंग से निष्कर्ष नहीं निकाल पाएंगे और उसके लिए हमें वापस अन्य जो उप परिकल्पनाओं का निर्माण करना पड़ेगा और उनका जो हम निष्कर्ष हैं वो नहीं नहीं निकाल पाएँगे और हम नवीनतम समस्याओं को जन्म दे देंगे। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए हमें जो परिकल्पना का निर्माण कर रहे हैं वो जो मौजूदा सिद्धांत हैं, जो हम तथ्यों को जो हमने तर्कपूर्ण अध्ययन किया है उनके ऊपर ही हमें चिंतन करके परिकल्पना का निर्माण करना चाहिए। इसके अलावा परिकल्पना की अन्य विशेषताएँ देखें तो परिकल्पना किसी न किसी सिद्धांत या तथ्य या अनुभव के ऊपर आधारित होनी चाहिए। एक तो तथ्य और जो भी सिद्धांत है उनसे संबंधित होना और एक उनके अनुभव के ऊपर आधारित होनी चाहिए। हम ऐसी परिकल्पना का निर्माण न करें जो कि सैद्धांतिक रूप से सही ना हो। अब जैसे हम एक उदाहरण लें कि गोरे रंग काले रंग के लोगों की अपेक्षा अधिक अधिक बुद्धिमान होते हैं, तो ये एक कपोल सी परिकल्पना है जो हम जिसका हम निष्कर्ष नहीं निकाल सकते हैं। तो हमें हमारे जो सिद्धांत है, जो हमने सिद्धांत पढ़े हैं, जो हमने तथ्य पढ़े हैं, उनके आधार पर ही हमें परिकल्पना का निर्माण करना चाहिए। हमारी परिकल्पना है वो सिद्धांतों से अलग नहीं होनी चाहिए, क्योंकि फिर हम ऐसी परिकल्पना का निष्कर्ष हम उसका जो जाँच नहीं कर पाएँगे, उसको सत्य या गलत साबित नहीं कर पाएँगे। अलावा और अगर विशेषताओं की बात करें तो परिकल्पना द्वारा अधिक सामान्यीकरण किया जा सके। हम जब समस्या का सामान्यीकरण करते हैं, उसका निष्कर्ष निकालते हैं, तो हमारी जो परिकल्पना ऐसी होनी चाहिए जो तथ्यपूर्ण हो, व्यापक ना हो, विशिष्टता को लिए हो और उत्तम निष्कर्ष का उत्पादन कर रही हो। हमारी जो परिकल्पना है वह संकीर्ण होनी चाहिए, जिससे कि हम उसका सामान्यीकरण उचित रूप से कर सकें और उसका जो सामान्यीकरण हो वो सबके लिए उपयोगी हो। तो आ, ऐसी परिकल्पना का निर्माण न करें जो कि बहुत व्यापक हो। इसके अलावा परिकल्पना को संप्रत्ययात्मक रूप से स्पष्ट होना चाहिए। अब जब हम परिकल्पना का निर्माण करते हैं तो परिकल्पना जो हमने अध्ययन किया है, जो जो हमने अनुभव लिया है और जो समस्या का हमने विश्लेषण किया है, उसके आधार पर होनी चाहिए। हम हो सकता है कि कोई व्यक्तिगत सोच होती है, उस आधार पर परिकल्पना का निर्माण करें, तो ऐसी परिकल्पना नहीं होनी चाहिए जो व्यक्तिगत सोच की उपज हो। वह व्यक्तिगत न होकर जब बहुत सारे जो ग्रुप होता है या जो लोग होते हैं उनके द्वारा या सामान्य जो जन है उसके द्वारा होनी चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति उसको समझता हो। मतलब व्यक्तिगत के आधार पर वो नहीं होनी चाहिए। वह जन सामान्य जो समस्या है या फिर जो सैद्धांतिक समस्या है उसके ऊपर आधारित होनी चाहिए। इसमें हम शोध मनोवैज्ञानिक शोध परिकल्पना की कुछ ऐसी कसौटियाँ विशेषताएँ विशेषताएँ होती है जिनका वर्णन हम करते हैं और यह व्यक्तिगत नहीं होनी चाहिए। यानी सम, मतलब संप्रतीक मतलब जो है अधिकतर लोग जिस जो हमारी परिकल्पना है उससे सहमत हो, न कि अपनी कोई व्यक्तिगत सोच का की उपज हो। तो मतलब सर्वसामान्य के लिए और सभी के जो अधिकतर लोग जो हैं जो उस, उस विशेष क्षेत्र में वो उस परिकल्पना से सहमत हो, ऐसी ही परिकल्पना होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं परिकल्पना के प्रकार की। तो परिकल्पना के प्रकार को देखें तो परिकल्पना के मुख्य प्रकार तीन होते हैं, जिसमें हम उसको चरों के आधार पर उसको बांटते हैं और चरों के विशेष संबंध के आधार पर बांटते हैं और उस परिकल्पना को उद्देश्य के आधार पर बांटते हैं। तो पहले बात करते हैं हम चरों की संख्या के आधार पर परिकल्पना कितने प्रकार की होती है। चरों के आधार, चरों की संख्या के आधार पर परिकल्पना दो प्रकार की होती है। अब हम परिकल्पना के इतने प्रकार क्यों होते हैं? क्योंकि अनुसंधान के जो विज्ञानी होते हैं, जो अनुसंधानकर्ता होते हैं या जो इस विषय के संबंधित जो शोधकर्ता अपनी अपनी परिकल्पनाओं का निर्माण किया है, क्योंकि सभी विषय क्षेत्र अलग अलग है, सामाजिक विज्ञान है, मनोविज्ञान है, शिक्षा का क्षेत्र है, विज्ञान का क्षेत्र है, तो सभी विषयों में परिकल्पनाओं का तरीका अलग होता है, सोच का तरीका अलग होता है, वेरिएबल्स वगैरह उनका उपयोग का तरीका अलग होता है, इसलिए इनको इतने अलग अलग प्रकार में विभाजित किया गया है। तो चरों की संख्या के आधार पर अगर हम परिकल्पना की बात करें तो यह दो प्रकार की होती है, साधारण परिकल्पना और जटिल परिकल्पना। अब साधारण परिकल्पना का एग्जाम्पल देखें तो इसमें सिर्फ दो चर होते हैं, जो एक स्वतंत्र चर होता है, एक आश्रित चर होता है। तो अब जैसे हम एग्जाम्पल लें कि बच्चों को सीखने में पुरस्कार का सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, तो इसमें एक बच्चे एक चर हो गया और एक पहला तो सीखना हो गया और दूसरा पुरस्कार, दो चर हो गए। तो सीखने से पुरस्कार मिलता है या पुरस्कार मिलने से बच्चा ज़्यादा सीखता है, तो ये इन चरों के बीच में हम इनके संबंध की चर्चा कर सकते हैं, तो उनके ऊपर हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं। तो ये एक साधारण परिकल्पना कहलाती है। दूसरी परिकल्पना होती है जटिल परिकल्पना। इस जटिल परिकल्पना में दो या दो से अधिक चरों के मध्य में संबंध को स्थापित किया जाता है। जैसे अंग्रेजी माध्यम के निम्न उपलब्धि वाले जो विद्यार्थी हैं, उनका व्यक्तित्व हिंदी माध्यम के उच्च उपलब्धि वाले विद्यार्थियों की अपेक्षा अधिक परिपक्व होता है। मतलब हिंदी माध्यम के जो निम्न उपलब्धि वाले विद्यार्थी हैं, उनका व्यक्तित्व अंग्रेजी माध्यम के उच्च उपलब्धि वाले विद्यार्थियों की अपेक्षा अधिक परिपक्व होता है। तो अब ये काफ़ी जटिल परिकल्पना हो गई। इसमें बहुत सारे चर को के ऊपर हमें संबंध निकालना पड़ेगा, उनके ऊपर हमें अध्ययन करना पड़ेगा। इसके अलावा जो चरों की संख्या के आधार पर जो हमने बात की वो दो प्रकार की हो गई, साधारण परिकल्पना और जटिल परिकल्पना। दूसरा है चरों की विशेष संबंध के आधार पर, तो इस आधार पर भी प्रमुख दो जो प्रकार बताए गए हैं। इनमें पहला जो प्रकार है वो है सार्वभौमिक परिकल्पना। सार्वभौमिक परिकल्पना होती है, यानी सार्वभौमिक जो सत्य होता है, जो बातें होती है, उस आधार पर परिकल्पना होती है। जैसे पुरस्कार देने से सीखने की प्रक्रिया में तेजी से सीखने की प्रक्रिया में तेजी आती है। पुरस्कार देने से सीखने की प्रक्रिया में तेजी आती है। तो ये सामान्य सा तर्क है, ये सामान्य सी बात है। तो इसमें अधिकांश परिस्थितियों में ये जो परिकल्पना है वह लागू होती है। दूसरी होती है अस्तित्वात्मक परिकल्पना, अस्तित्व के आधार पर परिकल्पना। तो यह परिकल्पना सामान्य परिकल्पना के विपरीत होती है। जो सार्व सार्वभौमिक परिकल्पना होती है उसके विपरीत होती है। अब इसमें ऐसा भी हो सकता है कि कक्षा में आ, किसी एक छात्र को आ, पुरस्कार देने की बजाय दंड देने से वो ज़्यादा सीखता है, तो वह एक अस्तित्व के रूप में है, वो एक एग्जाम्पल के रूप में, अन्यथा वो सार्वभौमिक नहीं होती है। तो यह परिकल्पना अस्थि अस्तित्वात्मक या विशेष परिकल्पना कहलाती है। अब हम बात करते हैं विशिष्ट उद्देश्य के आधार पर परिकल्पनाओं के प्रकार, जो कि सबसे महत्वपूर्ण है और अधिकतम जो अनुसंधान होते हैं इन्हीं जो प्रक्रियाएँ होती है, जो उद्देश्य के आधार पर जो परिकल्प परिकल्पनाएँ होती है, इसके जो प्रकार होते हैं, इसके आधार पर हम परिकल्पनाओं का निर्माण करते हैं। इसमें मुख्य रूप से तीन प्रकार की परिकल्पनाएँ होती है, जिसमें शोध परिकल्पना, शून्य परिकल्पना और सांख्यिकी परिकल्पना। शोध परिकल्पना वह होती है जिसमें शोध परिकल्पना को कार्यात्मक परिकल्पना या प्रयोगात्मक परिकल्पना, एक्सपेरिमेंटल परि, परिकल्पना, कार्य रूप परिकल्पना भी कहते हैं। यह परिकल्पना हमेशा सिद्धांत के ऊपर आधारित होती है और इसका जो निष्कर्ष है हमेशा धनात्मक होता है, मतलब ये हमेशा सत्य सिद्ध करने की, सत्य साबित करने की क्षमता रखती है। शोधकर्ता इसको सिद्धांतों के आधार पर ही इसमें इसकी उद्घोषणा करता है और उसको ये अभिलाषा होती है कि उसकी जो परिकल्पना है वह सत्य सिद्ध साबित होगी। यह परिकल्पना इसके साथ ही जो शून्य परिकल्पना होती है उसके विपरीत होती है। शून्य परिकल्पना में हम परिकल्प परिकल्पना को ऋणात्मक रूप में देखते हैं, जो कि शून्य परिकल्पना सत्य सिद्ध साबित नहीं होती है। जबकि जो शोध परिकल्पना होती है, जो अल्टरनेटिव परि योजना होती है, परिकल्पना होती है, वह हमेशा अपना जो रुख होता है उसका वह सत्य की तरफ होता है, वो सत्यापित होती है और सही सिद्ध होती है, सत्य सिद्ध होती है। यह भी दिशात्मक रूप में हो सकती है या फिर अदिशात्मक रूप में हो सकती है, एक दिशीय हो सकती है या फिर बहुदिशीय हो सकती है। इसके अलावा हम बात करें तो दूसरी है वह शून्य परिकल्पना है। यह परिकल्पना जो शोध परिकल्पना है उससे ठीक विपरीत होती है। इसमें इस परिकल्पना के माध्यम से हम चरों के बीच में कोई अंतर नहीं होने का संबंध का उल्लेख करते हैं। इस शून्य परिकल्पना या ऋणात्मक परिकल्पना होती है, इसमें जो चर होते हैं उनके मध्य में कोई संबंध, कोई अलग संबंध नहीं होता है। तो यह जो परिकल्पना होती है वह अधिकतम असत्य ही सिद्ध होती है। अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल के जैसे विज्ञान वर्ग के छात्रों की बुद्धि कला वर्ग के छात्रों की बुद्धि में कोई, जैसे विज्ञान वर्ग के छात्रों की बुद्धि तथा कला वर्ग के छात्रों की बुद्धि में कोई अंतर नहीं होता है। तो ये दोनों वेरिएबल्स हैं, उनमें कोई अंतर नहीं हुआ, दोनों वेरिएबल्स बराबर हो गए। तो ये जो प्रक्रिया, जो परिकल्पना की प्रक्रिया है वह शून्य परिकल्पना भी कहलाती है, शून्य शून्य परिकल्पना ही कहलाती है। इसके अलावा यह शोध परिकल्पना शोध परिकल्पना और शून्य परिकल्पना में कोई अगर अंतर देखें उदाहरण के द्वारा, तो यह है कि व्यक्ति अपनी समझ तथा प्रयत्न और भूल की अपेक्षा जल्दी सीखता है। व्यक्ति समझ द्वारा प्रयत्न और भूल की अपेक्षा जल्दी सीखता है। यह हो गई एक शोध परिकल्पना, यानी अल्टरनेटिव परिकल्पना, कार्यात्मक परिकल्पना। तो इसके विपरीत जो शून्य परिकल्पना है वह यह होगी कि व्यक्ति समझ द्वारा प्रयत्न और भूल की अपेक्षा जल्दी नहीं सीखता है। हम उस परिकल्पना का नेगेटिव रूप लेते हैं किसमें, शून्य परिकल्पना में, और उस उन दोनों के जो वेरिएबल्स होते हैं, जो चर होते हैं, उनके मध्य में बराबर का संबंध स्थापित होता है। इनमें जो तीसरी होती है वह होती है सांख्यिकी परिकल्पना। सांख्यिकी परिकल्पना जब शोध परिकल्पना या शून्य परिकल्पना का सांख्यिकीय पदों में अभिव्यक्त किया जाता है तो इस प्रकार की परिकल्पना को हम सांख्यिकी परिकल्पना कहते हैं। शोध परिकल्पना अथवा सांख्यिकी परिकल्पना को सांख्यिकी पदों में व्यक्त करने के लिए विशेष संकेतों का प्रयोग किया जाता है। जैसे आ, जैसे शोध परिकल्पना है उसको एच वन से और आ, जो शून्य परिकल्पना है उसको एच ज़ीरो से इन, इन सिंबलों का उसमें उपयोग किया जाता है और इनके मध्य में एक्स का प्रयोग किया जाता है। इनके मध्य में अध्ययन करने का, विश्लेषण करने के लिए गुणा का प्रयोग या एक्स का प्रयोग किया जाता है। अब हम बात करते हैं परिकल्पना के कार्य के बारे में। परिकल्पना जो होती है उसका अनुसंधान में का क्या क्या कार्य होते हैं, तो उसमें दिशा निर्देश देना। ये परिकल्पना किसी भी अनुसंधान को दिशा निर्देश देती है, उसको एक रास्ते उसके लिए एक रास्ता तय करती है जो परिकल्पना होती है। इसके अलावा अनुसंधान में प्रमुख तथ्यों के चुनाव करने में, आपको डिसीजन लेने में अपना योगदान देती है, क्योंकि जब हम अनुसंधान करते हैं एक बड़ा समय लगता है इसमें और काफ़ी वर्क करना पड़ता है। ऐसी स्थिति में बहुत सारी समस्याएँ उत्पन्न होती है, तो उस दरमियान जो परिकल्पना होती है वह हमें रास्ता बताती है कि हमें क्या काम करना, क्या काम नहीं करना। हमें एक हमारे एक स्ट्रक्चर तैयार करती है, हमारे लिए एक ड्राफ्ट तैयार करती है। इसके अलावा पुनरावर्ती को संभव बनाती है। हम बार बार प्रयोग करते हैं इस परिकल्पना के आधार पर ही। अगर परिकल्पना अगर नहीं होगी तो वो उद्देश्यपूर्ण तरीका हो जाएगा। हम आ, आ, किसी भी जो हम काम कर रहे हैं, जो अनुसंधान कर रहे हैं, जो समस्या का समाधान करने के लिए निष्कर्ष निकालने की कोशिश कर रहे हैं, तो हम उसको बार बार नहीं कर पाएंगे परिकल्पना के अभाव में।
और इसके अलावा निष्कर्ष निकालने एवं नए सिद्धांतों के प्रतिपादन करना। तो परिकल्पना नए निष्कर्ष निकालने में और नए सिद्धांतों के निर्माण में और प्रतिपादन में भी काफ़ी काम करती है। जब अनुसंधानकर्ता को एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुँचाने में आप सहायता करती है और जब कभी मनोवैज्ञानिकों जो भी होते हैं, मनोवैज्ञानिकों को विश्वास के साथ पता होता है कि अमुक घटना के पीछे ये कारण है तो वो किसी सिद्धांत की पृष्ठभूमि की प्रतीक्षा किए बिना ही उस परिकल्पना की सत्यता की जाँच कर लेते हैं और उस आधार पर सिद्धांतों का निर्माण करते हैं। तो ये प्रमुख जो है वो अनुसंधान परिकल्पना के कार्य होते हैं।